बिग्नाहर का श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा मुझे तो दंड देना है चंद्रदेव को अब आपको कठोर दंड अवश्य प्राप्त होगा चंद्रदेव मेरी मा को कष्ट पहुचाने वाला जीवित नहीं रह सकता अरे मुशक जी, आप इतना भी नहीं समझते क्या मा के समख्च ऐसे ही चला जाओंगा, तो क्या वो व्यधित नहीं होंगी अपने उदर को बानने के लिए कुछ तो करना चाहिए ना मुझे रभू, मैं आपकी कुछ साहिता करूँ आप मुझे अपने उदर पर बान लीजिए हाँ, अवश्य धन्यवाद देखा मुशक जी, मा ने कहा था ना, मुझे कोई शत्ती नहीं बहुँच सकती जिर्णम जिर्णम, भोजिनम जिर्णम गड़े सी कुछल है, अब सब कुछ ही अधावत हो गया पिताश्री, मामा जी, फूपा जी और समस्त्य देवगण आप सभी यहाँ, आप सभी को मेरा प्रणाम प्रतीत होता है, मुझे लोटने में बहुत विलंब हो गया जिसके कारण मा ने चिंतित होकर, आप सभी को यहाँ मुझे ढूनने भेज दिया किन्तो पिताश्री, मैं तो पूनर रूप से कुशल हूँ हाँ, उदर में थोड़ी सी पीड़ा आवश्य है, किन्तो चिंता का कोई कारण नहीं मा कहाँ है पिताश्री गनेश मा? मा क्या हुआ मा? भाईया, मा को क्या हुआ है आनुझ गनेश, मा थो तुमें लेकर ही चिंति थी कैंटो अब, अब तुम चिंता मत करो, मा श एक रेए कुशल हो जाएंगी हाँ गनेश जी आप कुशल है इसी में माता की चिंता दूर होगी और वो समान्य हो जाएंगी पुत्र गनेश सूरे देव उचित कह रहे हैं तुम चिंता मत करो तुम्हें अहद देखकर तीवी पारवती मुर्चित हो गई थी किन्तु अब जब तुम सकुशल हो देवी पारवती भी स्वस्त हो जाएंगी मा, देखिए न मा, मा मैं पूर्ण रूप से कुशल हो मा मुझे इक्षमा कर दीजे मा, मेरी कारण है आपकी अवस्था होई है मा मा की अवस्था मेरे कारण ही होई है मात्र उप्टन के लेब से उन्होंने मुझे आकार दिया मुझे में प्राण का संचार किया मेरा अस्तित्व तो उन्हीं से है और मैंने क्या दिया उन्हें दुख, पीडा और अश्रू कितनी बहर मेरे कारें रुदन करेंगी वो सभी की मान्यता तो ये है कि संतान माता पिता के लिए आश्रूवात के समान होती है किन्तु मैं, मैं तो सदा उनके कश्ट का कारें ही बनता हूँ कितना अयोग ये पुत्र हूँ मैं मा अप्री गनेश को देखी, मा नेत्र खोलिये ओम नमा शिवाय ओम नमा शिवाय पुत्र भौम का तब तो और भी प्रचन डेवं उग्र होता जा रहा है कहीं इसके उग्र तब से उत्पन्न उर्जा कैलाश पर कोई और संकत न उत्पन्न कर दे ओम नमा शिवाय अरे गनेश में ऐसा क्या विशेश है मैं बनूँगा महा देव का परम प्रीये पुत्र विवश्च कर दूँगा महा देव को कि वो मुझे अपने अतिप्रीये पुत्र के रूप में सुईकार करें ऐसा कठोर तब करूँगा मैं गनेश जी आप स्वयम को दोश मत दीजिए इन सब का कारण आप नहीं मैं हूँ बस इतना दुस साहस कैसे किया आपने क्या समझते हैं आप स्वयम को आप मेरा उपहास करते रहे मैं शान्त रहा आप मुझ पर हसते रहे मैं शान्त रहा कितने विचित राकृती है ना आपकी विशाल काय गज का शीश और उदर मानो अन्न का भंडार हो किन्दू आप देखिए उस परिहास का परिणाब देखिए मा को इसलिए आप शान्त नहीं रहूंगा मैं मा की इस अवस्था की कारण आप है आप पुत्र गनेश नहीं पिता श्री मुझे एक शमा करती चीए किन्तु ये मेरे और चंद्रदेव के मध्य की बात है देखिए चंद्रदेव देखिए मा को देखिए जगत जन नहीं है वो आदी शक्ती है भयंकर क्रूर असुरों का शेन भर में संगहार करती है वो किन्तु उनका हिर्दे इतना कोमल है कि उपहास आपने मेरा किया और आहत वो हुई आपको लज्ज आनी चाहिए चंद्रदेव आज मेरी मा समस्त संसार की शक्ती की स्त्रोत जगत जननी माता पार्वती एक साधारन अबला नारी के समान इस प्रकार मूर्चित पड़ी है और उनकी इस अवस्था का कारण कौन है आप आप है चंद्रदेव आप पुत्र गणिश शांत हो जाओ मामा जी आपकी बहन यहां मूर्चित पड़ी है और आप मुझे शांत रहने के लिए क्या रहे है अरे पुत्र को साधारन कंकर से भी ठेस लगती है तो मा के हिर्दे पर आगात होता है और यहां मेरी मा इस प्रकार चेतना कोकर गिरी पड़ी है तो उनके हिर्दे को कैसा आगात पहुँचता होगा इसका अनुमान लगाना भी कठिन है और आपके रहे हैं मैं शांत हो जाओ मामा जी पुत्र गणेश अन्यंतरित क्रोच से किसी भी समस्या का समधान प्राप नहीं होता समधान की चिंता नहीं है मुझे पिता श्री मुझे तो दंड देना है चंडर देको अब आपको कठोर तंड अवश्य प्राप्त होगा चंडर देव मेरी मा को कष्ट पहुचाने वाला जीवित नहीं रह सकता क्यों चंडर देव अब क्या हो आपको अब हसी नहीं आ रही आपको करिए ना अब मेरा उपहास करिए किन्तु अब इसका अफसर आपको नहीं प्राप्त होगा रोक्षाओ पुत्र गनेश प्रकति के अन्यने भाग हैं प्रकति के संचान में उनका मुख्य योगदान है उन्हें नस्त नहीं कर सकते तुम पुत्र अन्यथा प्रकति का संभून श्रिष्टी का संतुलन बिगर जाएगा नई पिता श्री भूलो अध्वा प्राध दोनों का दंड अवश्य प्राप्त होना चाहिए ये भी प्रकृति का ही नियम है प्रतम पूचे गणेश जी विखन हार्ता गणेश जी क्षमा कर दीजे प्रभू प्रभू क्षमा कर दीजे प्रभू रुक जाओ अनुज गणेश चंद्रदेव ने मात्र परिहास किया था उन्हें क्या ग्यात था कि उनके उभास का ये परिनाम होगा मा अपनी मूर्चा से बाहर आई अन्यता अनर्थ हो जाएगा मा उठिये उठिये मा मा उठिये उठिये मा उठिये अपनी मूर्चा से बाहर आईए मा पुत्रगरेश पुत्रगरेश मा मा आप कुशल है मा इतनी दुष्चता क्यों करते हो तुम मा सदा मुझे कश देते रहते हो शांती पूर्वक एक स्थान पर नहीं बैठ सकते तुम पिता श्री किन्तु मा टहले तो आप नहीं भेजा था ना मुझे बस अब मुझे अपने कूतर को से समझाने का प्रयास मत करो गणेश और मैंने तुम्हें टहलने का भेजा था तुम्हें टहलने ले जाने का सुझा कार्ति के का था पुत्र कार्ति पुत्र मैंने क्या क्या मा मैं तो केवल उसे टहलने ले गया था पुत्र मा नहीं मा पुत्र तुम क्या हस रहे हो यहां तुम तो अपने नाथ के साथ अपने प्रभु का ध्यान नहीं रख सकते थो तुम पुत्र, मा, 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 पितर श्री, प्रिये, आप तो दूरी रहे है नाथ, सदा आप मेरे पुत्रों के मध्य आ जाते कदाची तब गणेश जी और माता ने मेरी क्षमा याजना स्विखार कर ली ये तो मेरा सौभाग्य है, मेरा पुत्र, मेरा गणेश सर्वथा कुशल मा, जो समस्त्रिष्टी का आधार है, बला उसे कोई क्या शती पहुंचा सकता है मैं बहुत लज्जित हु माता, मुझे क्षमा कर दीजिए, मुझे वास्तव में तनिक भी अनुमान नहीं था कि मेरा ये सरल परिहास गणेश जी के लिए इतना हानिका रख हो जाएगा मैंने उपहास करने से स्वयम को रोगने का बहुत प्रियास किया किम तो ज्याद नहीं किसके प्रभाव में आकर मुझे से ये अनुचित कार्य हो गया माता मुझे क्षमा कीजिए मैं भविष्य में कभे भी किसे के भोजन को लेकर कुछ नहीं कहूँगा क्षमा कर दीजए माता क्षमा कर दीजए चंदरदेव, सदस्मर्ण रखिए, किसी के भी और विशेश रूप से किसी भी बालक के भोजन का परिहास कभी मत कीजिए ये, ये क्या मा? आपके शरीर में ये कमपन कैसा? मैं भैभीत हो गई थी पुत्र एक माता अपनी संतान की रक्षा के लिए सीनी बंच संघर्ष करती कि तो उसे इस अवस्था में अचेद देखकर पिखर पी जाती मैं तुम्हें अचेद इस अवस्था में देखकर तूट कई थी पुत्र अब कोई संकट शेश नहीं अब हमें लोटना चाहिए आप सबको कोटी कोटी धन्यवाद आप सभी ने मुझे क्षमा कर दिया क्या हो अब बुत्र चलो मैंने चंद्रदेव को शमा कर दिया है किन्तु मा मैंने उन्हें ख्षमा नहीं किया है आपको कितना कष्ट दिया है उन्होंने चंद्रदेव मैं दंड स्वरूप आपके प्राण तो नहीं लूँगा किन्तु आपको पूर्ण रूप से ख्षमा भी नहीं करूँगा मैं आप देवता है आपको इतना दोश्ट पूर्ण व्यभार नहीं करना चाहिए था पुत्र गणीश तनिक रुक जाओ आवेश में आकर कुछ भी मत कर बैटना गणीश चंद्रदेव आपका सौंदर्य जिसके कारण आपको सबसे सुन्दर और आकरशक देवता होने का इतना अभिमान है कि कि आप मेरे और मेरे गोलाकार उदर का उपहास कर बैठे अब वही सौंदर्य मेरे श्राप से कलंकित हो जाएगा आपके इस मनोहर रूप पर जिसकी भी द्रिष्टी पड़ेगी चंद्रदेव वह कलंकित हो जाएगा कलंकित हो जाएगा पूत्र गणेश ये कैसा अनर्थ कर दिया तुमने मुझे एक्षमा करें पिताश्री जो मैंने किया वो सर्वता उचेत है मा जिन्होंने आपको कश्ट पहुचाया जिनके कारणा पूर्चित अवस्था में गई थी उन चंद्रदेव को अब दंड प्राप्त हो चुका है अब लौट चलिए मा नारायन ब्रह्मदेव ये प्रत्थम पूच्च गणेश जी ने ये ये कैसा श्राप दे दिया मुझे चंद्रदेव गणेश के श्राप के कारण हम सभी आपको देख पाने में समर्थ प्रताश्री अब अब आपको ही कुछ कर देए अब तो महादेव ने भी मुझे से मुख मोड लिया अब तो कोई मेरी सहायता नहीं कर सकता अब इस श्राप के प्रभाव से कभे मुक्त नहीं हो पाऊंगा कुमार कार्थिके कभे मुक्त नहीं हो पाऊंगा चंद्रदेव ने तो स्वैम को मेगों से ढक लिया जिससे कोई भी भूल से भी उन्हें न देख सके किन्तो इससे तो रात्री अंदकार महीं हो गई है यदि ऐसा ही रहा तो रात्री में कोई कुछ नहीं देख सकेगा ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई पुत्र कनेश प्रणाम मा शुभाशीश पुत्र प्रणाम भहिया प्रणाम गनीश पुत्र, कल रात्री जो भी हुआ, उससे तुम्हारे पिताश्री अत्यन व्यतित व्यतित है? किन्तो क्यों मा? मैंने तो वही किया जो उचित था क्रोधा वेश में आकर तुमने चंद्रदेव को श्राप जो दे दिया मैंने चंद्रदेव को शाप दिया, क्योंकि उन्होंने अपने कृत्य से आपको दुख पहुँचाया, मा. क्या आपके पुत्र के द्वारा आपके सुक्तुक का ध्यान रखना अनुचित है, मा? मा, आप चिंता मत केजिए, मैं अभी जाके पिताश्री के समक्ष अपना पक्ष रख करूँ उनके व्यथा दूर कर दूँगा. ये कैसे विकट पर स्थिती उत्पन हो गई? किसी भी मा को ऐसी स्थिती का सामनक कभी नहीं करना चाहिए, कि उसके कारण उसके पती और पुत्र के मध्य दुराव उत्पन हो जाए. पुत्र कारतिके, मुझे लगता है तुम्हें भी साथ चलना चाहिए. मुझे आभास हो रहा है कि स्थिती बड़ी तनापून होने वाली. जी उचित है मा. पिता श्री. नाथ, ये क्या? आपने तो अपने नेत्र भी नहीं खोले. हमें देखा भी नहीं. और हमें अंदेखा कर अपना मुख मौर लिया. क्यों प्रभू? ऐसा क्यों किया आपने? पिता श्री, क्या मुझसे कोई भूल होई है? क्या आप इसलिए को पेता पिता श्री, कि मैंने चंद्रदेव को दंडित किया? भूल तो तुमसे हुई है गणेश. अपने क्रोध में तुमने चंद्रमा प्रद्रिष्टी डालने वाले को कलंकित होने का श्राप्ति दिया. और इसी कारण से, अब मैं किसे को भी अपने दर्शन देने में असमार्थ हूँ. क्योंकि चंद्रप्रति छाया रूप में मेरे शीश पर भी विराशते हैं. इसलिए जो मेरे दर्शन करता है, वो चंद्र के भी दर्शन करता है. इसलिए आप मेरे दर्शन करने वाले चंद्र प्रद्रिष्टी डालने के कारण कलंकित हो जाएंगे. इसलिए अब मैं किसी को भी अपने दर्शन करने की अनुमती नहीं दूगा. ना मेरे भाक्तों को, ना कार्थिके, ना गनेश, और ना तुम उमा, तुम भी नहीं चंद्रदेव को शाप दे कर ये मैंने क्या नर्थिकर दिया नाथ, ये आप क्या कह रहें? आपके दर्शन करे बिना में जीवत कैसे रहोंगे? जैसे व्रिक्ष का अपने जड़ के बिना, सरीता का अपने जल धारा के बिना, अर्था जीवन के आधार के बिना कोई अस्तित्व नहीं उसी प्रकार आप जो मेरे जीवन के आधार है, मेरे सर्वस्व हैं आप जिनके दर्शन से मेरे दिवस का आरंभ होता है और मेरे दिवस का अंथ होता है आप मेरे नाथ आप स्वयम कह रहे हैं कि आप पुझे दर्शन नहीं देंगे नाथ कनेश ने चंद्रदेव को जो शाप दीन उसका दंडा पुझे क्यों दे रहे हैं उमा, जब तुम अपने पूत्र को अचेत आवस्था में देखका करोदावेश बह रही थी, तब भी मैंने तुम्हें चंदरदेतों को शमा करने के लिए कहा था हम जगत पिता और जगत जन्नी हैं, और अपने कर्तवियों कर निर्भा करने हे तु, अपने रिदे को को ठोर कर, हमारा अपनी भावनाओं को भी तिलांजनी देना आवशक है यही बात मैं गणेश को समझाने का प्रियास कर रहा था, वो प्रत्थम पुझ्ये है, उसका क्रोध में अपना नियंद्रन खोना, कदा भी स्विकार ये नहीं और अब, जब उसने मुझे अंसुना कर श्राप दे दिया, तो हमें भी उसका परिणाम तु स्थेहना ही पड़ेगा पिता श्री, फुत्र गणेश, अब तो तुम्हें ही अपने पिता को समझाना होगा कोई तो ऐसी युक्ति, कोई तो ऐसा मार्ग होगा जिससे हम उनके दर्शन से वजचित न रहे पुत्र, उन्हें समझाओ, उन्हें शांत करो पुत्र पिता श्री, मुझे एक शमा कर दीजिए मैंने क्रोधवश आपका अनुवाद नहीं सुना मुझे एक शमा कर दीजिए किन्तु ये भी सत्य है पिता श्री कि चंद्रदेव को शाप देने में मैं तनिक भी दुखी नहीं हूँ आप जगत पिता है पिता श्री और मा जगत जननी ये भी सत्य है किन्तु ये भी सत्य है कि मेरे लिए अर्थात अपने पुत्र गणेश के लिए आप भी पिता है और मा मेरी माता और यदि कोई मेरी मा को पीड़ा पहुचाएगा तो उसे मैं कदापी सहन नहीं करूँगा हाँ पिता श्री ये सत्य है कि मुझे क्रोध आया था और कदाचित मुझे प्रतम पूझे गणेश होने के नाते अपने क्रोध पर नियंत्रन रखना चाहिए था कदाचित मुझे चंद्रदेव को ख्षमा भी कर देना चाहिए था किन्तु अपनी मा का पुत्रू होने के नाते जब अपनी मा को जो आदी शक्ती है उनके शरीर में मैंने कमपन देखा ये क्या मा? उन्हें भूमी पर असहाय मुर्चित देखा फीडा से उनका हिर्दय आगात होते देखा उनके अश्रू देखे तो मैं स्वयम को कैसे रोगता पिता श्री? मा तो कभी भी किसी से अपनी पीडा नहीं कहती है बार बार मेरे भाईया और अत्वा स्वयम आपके कारण उनके हिर्दय पर आगात होते रहता है किन्तु वो निशब्द रहकर उन पीडाओं को सह लेती है क्या ये उचे थे पिता श्री? चंद्रदेव को मैंने इसलिए शाप नहीं दिया क्योंकि उन्होंने मेरा उपहास किया वो तो मैं भूल चुका था पिता श्री मैंने उन्हें इसलिए शाप दिया क्योंकि उनके कृत्य से मेरी मा को अपारवेदना सहनी पड़ी वो टोट गई थी और इसलिए मुझे चंद्रदेव को शाप देने का कोई पश्तावा नहीं है पिता श्री पुत्र गणेश, अब एक और शब नहीं रुक जाओ पुत्र ये भावनाओ के कैसे भवर में फस गई हूँ मैं, कैसी स्थिती है एक और मेरा पुत्र जो मेरे प्रति अपना सने, अपनी निष्ठा को व्यक्त कर रहा है और दूसरी ओर मेरे कर्तव्य निष्ठ पती जिनके लिए उनके दायत्व ही सर्वों परी है जो अपने परिवार को ही दंड़त कर, हमें इस मरन करा रहे है कि अपार शक्ती होने के साथ साथ, बड़े उत्तर दायत्व भी निभाने होते है आपके इस कथन का क्या अर्थ है उमाँ, क्या मैं केवल कर्तव्यों से पन्धा पती हूँ ये तो आपको भी ग्याद है कि मेरे लिए दायत्व सरोच है क्योंकि उनमें संपूर्ण श्रिष्टी का सभी चराचर जीवों की भलाई नहित है किन्तो आपका ये कहना कि मुझे अपनी परिवार की चित्ता नहीं ये सर्वत हानुचित है स्वामी, यदि आप के लिए अपने परिवार का महत्व होता तो आप हमसे मुख क्यों मोड़ते यही समझाने का प्रियास कर रहा हूँ मैं मेरा आप से, गनेश से, कार्तिक से विमुख होने का कारण है मैं अपने परिवार की रक्षा करना चाहता उसे कलंकेत नहीं होने देना चाहता प्रभू, गनेश तो अभी एक बालक है इसलिए जो कुछ भी हुआ, वो मेरे कारण हुआ गनेश का उसकी मा के प्रती स्ने के कारण हुआ है और एक बालक का उसके मा के प्रती स्ने कोई अपरात तो नहीं है प्रभू इसलिए प्रभू, अपने परिवार को दंड़त मत कीजिए अपने भगतों को दंड़त मत कीजिए ओ मा, कल जो हुआ था, वो गनेश के क्रोध के कारण हुआ था प्रताम पूचे देवता होने का दाई तो समझना हो कौसे उसे समझना होगा कि उसके लिए व्क्तिक द्भावना को कोई स्थान नहीं उसका जीवन, मात्र और मात्र जगत का ल्यान के लिए ही समझ पृठ्ध है और ये भी कि प्रते किरिया की प्रतिकिरिया होती है प्रते कर्म का परिनाम होता है उमा, गनेश मेरा पुत्र है, तो चंदरदेव ही तो मेरे पुत्र के ही समान है अपने पुत्रों के मध्धे भेदभाव नहीं कर सकता मैं उमा, मेरे पुत्र गनेश ने मेरे ही पुत्र चंदरदेव को श्राप दिया वही चंदर देव जो मेरी जटाओं में स्थित है और वही शिराप कफार उठाने के लिए मैं विवश हूँ मैं ख्शमा चाहता हूँ पिताश्री किन्तु आपके पुत्र चंदर नहीं मेरी मा को ठेज पहुँचाई उन्हें कष्ट दिया ये मैं कैसे स्विकार करूँ पिताश्री कैसे स्विकार करूँ आप भी बताईए जो एक पुत्र को लगा उसने किया मुझे एक शमा करें पिताश्री मुझे एक शमा करें गणेश कुछ भी सुनने और समझने को तयार क्यों नहीं हो रहा है क्या कारण है कि पिताश्री के शब्द भी उसे प्रभावित करने में अक्षम हो रहे है यदि कोई स्वयम से अपना नियंतरन खो बैठे तो धहरिये से काम लेकर स्थिती को सामान्य बनाने का प्रयत्न करना चाहिए जो कुछ भी मेरे समुक्ष है वे सब मेरे कारण ही कलंकित हो रहे है ये कैसी कालिवा चा रही है अब मैं किसी को अपना मुख्ट नहीं दिखाऊंगा मैं सदा के लिए जल कुर्ण में छिप जाता हूँ और इसके भीतर मुझे कोई देख नहीं सकेगा हुICE हुष हुष